पैसे निकालने के लिए जाएंगे तो पैसो को लिमिटेट कर दिया गया है यानि कि कुछ मानक तै किये गए है जिसके बाहर जाकर आप पैसो के निकासी नहीं कर सकते अब क्या कुछ फैसला RBI की तरफ से लिया गया है और इस बरे कदम के साथ किस तरह से इस वक्त RBI सामने आई है इसकी पूरी शानकारी आपको डिटेल्स में बताते हैं बता दे आपको कि रिजर्फ बैंक समय समय पर करे फैसले लेता रहता है वही कई बार RBI को किसी दूसरे बैंकों के खिलाफ प्रतिबंध या जुर्माना लगाते हुए भी देखा गया है और अब RBI की ओर से फिर से एक कड़ा कदम उठाते हुए चार बैंकों पर प्रतिबंध लगा दिया गया है इसके साथ ही ग्राहकों को भी तगड़ा जटका लगा है अब बैंक से जुड़े ग्राहक भी RBI के जड़िये तै की गई लिमिट के हिसाब से ही पैसों की निकासी कर सकते है RBI ने चार सहकारी बैंकों पर प्रतिबंध लगा दिया है इसमें ग्राहकों ने अपने बैंक खाते से पैसा निकालने की सीमा लगाना शामिल है इन बैंक की बिगरती आर्थिक स्थिती को देखते हुए ये कदम उठाया गया है RBI के अनुसार साई बाबा जनता सहकारी बैंक दसूरी फ्रेंस यूनियन को ओपरेटिव बैंक लिमिटेड साथी सूरी और बहराइच के नेशनल आर्बन को ओपरेटिव बैंक लिमिटेड पर प्रतिबंध लगाया गया है आदेश के मुताबिक साई बाबा जनता सहकारी बैंक के जमा करता 20,000 रुपे से अधिक नहीं निकाल सकते हैं जबकि सूरी फ्रेंस यूनियन को ओपरेटिव बैंक के लिए यह सीमा 50,000 रुपे की है इसी तरह नैशनल अबन को ओपरेटिव बैंक के मामले में निकासी की सीमा प्रती ग्राहक 10,000 रुपे कर दी गई है RBI ने विजनौर स्थित यूमाइटिट इंडिया को ओपरेटिव बैंक लिमिटेट पर भी कई प्रतीबंद समेत ग्राहको द्वारा धन निकासी पर रोक लगा दी है बतादे कि केंद्रिय बैंक द्वारा चार सहकारी बैंकों को या नर्देश बैंकिक विनियम अधिनियम 1949 के तहत जारी किया गया है जो 6 महीने तक लागू रहेगा रिजर्व बैंक ने एक अन बयान में कहा है कि उसने सुर्योदे स्मॉल फाइनेंस बैंक पर धोखा धरी से संबंधत कुछ मान डंडो के उलंगन को लेकर भी जो पैसे हैं उसे जुर्माना की तोर पर लगाया है जहाँ पर 57.75 लाख रुपे का जुर्माना लगाया गया है तो ये कड़े कदम जो है वो RBI की तरफ से उठाए गए है और इसमें कुल मिलाकर 4 सहकारी बैंक जो है वो शामल है जहाँ पर पैसे के निकासी को लिमिटन्ट कर दिया गया है तो कड़ा कदम है RBI की तरफ से अगर बात करें तो समय समय पर ये फैसला RBI की तरफ से लिया ज जाते हैं वो जानना बेहत जरूरी है ताकि जब भी आप बैंक में जाएं अपने काम को करने के लिए तो आपको किसी भी तरह की परेशानी ना झेलनी परे फिलहाल कि ये इतना ही जाद अपडेट के लिए आप जुड़े रिए ये न्यूस फानिशन के साथ नमस्का